So hey guys, welcome to channel AIVY DEFENCE CAREER। तो भाई इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इंडियन एयरफोर्स के फाइनल मेडिकल का रिव्यू और इंडियन एयरफोर्स की ज्वाइनिंग का रिव्यू। तो भाई इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप लोग जो है इंडियन एयरफोर्स की ज्वाइनिंग जो है आपके अभी बाद में होने वाली है तो ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में भाई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, एक जो है न्यू इन्फॉर्मेशन है, न्यू इन्फो है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो भाई वीडियो में बने रहिएगा। वैसे भाई ये जो वीडियो है ये चौथी वीडियो होने वाली है इंडियन एयरफोर्स के ज्वाइनिंग और मेडिकल रिव्यू के रिगार्डिंग। तो भाई ये फोर्थ वीडियो होने वाली है हमारी। और भाई सभी वीडियोस में एक चीज़ जो है वो सेम रहने वाली है कि आपको स्टेशन या जो भी एयरपोर्ट जैसे भी आप लोग जा रहे हैं वहाँ से आपको एटीएस कैसे पहुँचना है, एटीएस आपको कैसे ले जाया जा रहा है और वहाँ का जो प्रोसीजर है वो क्या रहा है। भाई चेंजमेंट बस इसमें होने वाला है कि उस दिन कितने बंदे वहाँ रिपोर्टिंग थी कितनों की और कितने बंदे जो है वहाँ पे प्रेजेंट थे, फाइनल मेडिकल का लेवल क्या रहा और फाइनल मेडिकल में कितनों बंदों को किस दिन कितने बंदों को आउट किया गया और उन बंदों को कौन-कौन से पॉइंट जो हैं इनमें आउट किया गया था। बाकी भाई जितने भी प्रोसेस हैं सेम होने वाले हैं सभी दिन, बाकी जितने भी प्रोसेस हैं वो सेम होने वाले हैं। यानी कि फ्रेंड्स कैसे आपको एटीएस ले जाया जाएगा, वहाँ डीवी कब होगी, मेडिकल कब होगा, आप लोग अगर एक दिन पहले पहुँचते हैं तो क्या होगा, सब कुछ जो है वो पहले से ही जो है जो भी प्रोसीजर है वो सेम रहने वाला है, वो नहीं बदलने वाला। बदलने वाला क्या है वो मैंने अभी आपको बता दिया। तो भाई वही सेम प्रोसीजर को हर बार हर वीडियो में बताना भाई तो आपका टाइम वेस्ट है। इसलिए आप लोग जो है प्रीवियस वीडियोस कोई भी तीनों में से कोई भी वीडियो जो है या, अ, कोशिश करिएगा जो फर्स्ट वीडियो है ज्वाइनिंग की रिलेटेड जो भी, तो उसको जो है चैनल पर जाकर आप लोग देख लीजिए फर्स्ट वीडियो को। तो उससे ये होगा फ्रेंड्स कि आपको प्रोसीजर के बारे में सही से जो है जानकारी मिल जाएगी, सही से इन्फो मिल जाएगी। इस वीडियो में हम लोग भाई एक इम्पोर्टेंट चीज़ बताने वाले हैं आपको, और वो चीज़ है ये आपके फाइनल मेडिकल के रिलेटेड। और भाई वो बात ये है, वो इन्फो ये है कि आपका फाइनल मेडिकल बहुत ही ईजी हो रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों का फाइनल मेडिकल जो है वो बहुत ईजी हो रहा है। वैसे चेकअप्स हो रहे हैं जैसे कि आई, ईयर, नोज़, माउथ जो भी है सभी चेकअप्स हो रहे हैं, प्राइवेट पार्ट्स का भी चेकअप हो रहा है, तो सभी चेकअप्स हो रहे हैं। लेकिन भाई जो चेकअप्स हैं वो ईजी हो रहा है, यानी कि मेडिकल आपका फाइनल मेडिकल जो है ना वो ईजी हो रहा है। तो इसलिए आप लोगों को जो है ना, जैसे कि अभी मैंने आई के बारे में आपको बताया था कि आई जो आपका चेकअप होगा वो मशीन से होगा, ये नहीं होगा कि आपको पढ़वाया जाएगा।
तो जो भी बंदे फाइनल मेडिकल को लेकर डरे हुए हैं उनके लिए यह बेस्ट न्यूज़ है कि फाइनल मेडिकल उतना हार्ड नहीं हो रहा है। सो आप लोगों को वहाँ फाइनल मेडिकल में डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग अगर मेडिकल फिट थे, यानी कि इनिशियली मेडिकल फिट थे और आपका कहीं फ्रैक्चर वगैरह नहीं हुआ है, कहीं आपने सर्जरी वगैरह नहीं कराई है, तो भाई आप वहाँ भी फाइनली फिट होने वाले हैं। क्योंकि भाई अगर आपने सर्जरी या कोई फ्रैक्चर आप में नहीं है तो आप लोग जो है फाइनली फिट होने वाले हैं। तो इसलिए फाइनल मेडिकल को लेकर आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और भाई कल फिफ्थ ऑफ जुलाई है और कल जो है हमारे साथ के दो बंदों की रिपोर्टिंग है। तो भाई आपको एक बेस्ट जो है वीडियो प्रोवाइड करने वाले हैं हम। कल जो है मेडिकल के रिलेटेड, फाइनल मेडिकल और ज्वाइनिंग के रिलेटेड एक बहुत ही बेस्ट जो है वीडियो हम प्रोवाइड करने वाले हैं। तो आप लोग जो है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आशा करता हूं कि सब्सक्राइब आपने कर भी लिया होगा, ताकि जब वीडियो मैं अपलोड करूं तो आपको जो है उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। So friends, thank you for watching my video. Thanks a lot my dear friends.